अब नमस्कार दोस्तों महुष्षात्पृर सोंगर आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक गाना लिखने का महतपूर तरीका तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं उसके पर दोस्तों यदि आप हमारे चैनल को नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर तो जितने भी नए गीतकार हैं यदि वो गाना लिखने बैठते हैं तो मुखड़ा लिख लेते हैं तो अंत्रा नहीं लिख पाते हैं यदि एक मुखड़ा और एक अंत्रा लिख लेते हैं तो उसके बाद का नहीं सोच पाते हैं तो सोचने का मतलब यह है कि यदि आपको लगता है कि मैं गाना गलत लिख रहा हूं तो गलत ही लिखिए हार मत मानिए क्योंकि गलत से ही सही आगे लिखा जाता है गलत का मतलब यह है कि आप पचास गाना या सव गाना गलत से जो गलत हो या सही हो मागर लिखिए उसे ठीक है ताकि आपका सोच जो सोचने का तरी जो दिमाग सोचता है उसका हैबिट आदत जो है बन जाए चीक यह तो रही सोचने की बात क्योंकि गाने में सबसे महत्पूर होता है सोचने अगर आपका सोचना कमजोड है आप सोच नहीं पा रहे हैं तो दिक्कत होगी गाना लिखने मे पहले आप क्या करें पचाश या साथ गाना या सौ गाना आप गलत ही लिखिए मगर उसको सोच कर लिखिए ठीक है ताकि आपका सोच सोचने के लिए बढ़िया से बन जाए ठीक और यदि आप मालीजी गाना लिख रहे हैं और गाना लिख नहीं पारे हैं मालीजी मुखडा लिख रहे हैं तो अंतरा नहीं लिख पारे हैं इसका क्या है इलाज तो इसका इलाज एक है दोस्तों तो मालीजी आज आपने ये गाना शुरुवात क्या लिखने का तो आपने यानि कि आपको एक दिन में पूरा गाना नहीं लिखना है ठीक है थोड़ा-थोड़ा करके पूरा गाना है तीन-rade पहलले वह उजड़ा के आप लुखते हैं और इसी प्रोने aúnग लिखना जीतकार थूड़ा थोड़ा करके आप गाना लिख सकते हैं तीन चार दिन में एक गाना बनाईए आपका विल्कुल गाना बनेगा आप लिखना मत छोड़िए भले गलत लिखते हैं अगर लिखते रहें ताकि आपका सोच जू बन जाए बाद में दिक्कत नहीं होई यदि आपको कोई परसानी ह होती है तो हमारे इस नंबर पर काल करिएगा जो हमारा नंबर है इस पर पूरी हेल्प आपकी की जाएगी तो आज के लिए इतना ही थांक्यू झाल झाल झाल